ब्रांडेड शराब भी ब्लैक में कितनी बार पकड़ाता है और रोज हर एक थाने में कभी कहीं 300, कभी 3000, कभी 3 लाख का माल पकड़ाता रहता है। लेकिन जो खास करके प्रशासन है वो खुद पैसे लेकर उत्तर प्रदेश, झारखंड, वेस्ट बंगाल जहां शराब चालू है वहां से शराब आता है ब्लैक में और बिहार में लग। tejaswi yadav जब अलग थे तो उनका ये कहना था कि शराब तो महंगा है बिहार में, होम डिलीवरी हो रहा है, तो क्या। नमस्कार, मैं अंकित शर्मा, आप देख रहे हैं Prachand News। देखिए इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आ रही है, बिहार के छपरा जिला से 30 से ज़्यादा लोगों की मौतें हो गई हैं। क्या कारण है? शराबबंदी। जी हाँ, जो शराब बिहार में 2016 से नीतीश सरकार ने बंद करके रखा था, मैं आपको बता दूं वहां जहरीली शराब पीने से 30 से ज़्यादा लोगों की मौतें हो गई हैं। मैं आपको बता सक यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि बिहार सरकार का जो बयान आ रहा है, मैं आपको बता दूं सुजीत, देखिए nitish kumar जो चीफ मिनिस्टर ऑफ बिहार है, उनका कहना है
लेकिन फिर भी कोई पी लेता है। देखिए, ज्यादातर लोगों ने इसके पक्ष में सहमति दी है, लेकिन कुछ आदमी को क्या कीजिएगा, कुछ तो ऐसी गलती करता ही है। तब उसके बाद पिछली बार भी याद है ना, जहरीली शराब से मर गया तो कोई कहा कि इनको मिलना चाहिए कंपल्सरी के बाद जो शराब पिएगा वो तो मरेगा ही, ये तो उदाहरण ही सामने है कि पियोगे तो मरोगे, यही तो बात है। तो और एक बात और पूछ लीजिए, जो विपक्ष का लोग बोलता है जहरीली शराब से हम मरे, उनसे पूछिए कि आपका जहां जहां शासन है वहां कितना जहरीली शराब से मर रहा है।
जो शराब पिएगा वो मरेगा। जी हाँ, देखिए बयान में कितनी लापरवाही दिख रही है, जो शराब पिएगा वो मरेगा, इसका मतलब वो अपने आप से पल्ला झाड़ रहे हैं, वो अपने आप से, अपने कामों से, पुलिस का जो काम है शराब तस्करी को रोकना, वो उससे बच रहे हैं। उनका कहना है दूसरे राज्यों में भी लोग मरते हैं। देखिए एक रिस्पॉन्सिबल चीफ मिनिस्टर का ये बयान है कि दूसरे राज्यों में भी लोग मरते हैं। जी हाँ, nitish kumar का ये कहना है जहरीली शराब पे जो मौतें हुई हैं। देखिए nitish kumar का कहना है, सुजीत बता दूं, जहरीली शराब से पहले भी मौतें होती थीं, तो इनका ये कहना है कि जो पहले होता था वो अभी भी होगा। इनका ये कहना है nitish kumar का। क्या ये एक चीफ मिनिस्टर का ये गैर जिम्मेदाराना बयान जो है वो दे रहे हैं टीवी पर, मीडिया हाउसेस में, और खास करके बिहार विधानसभा में भी उनका यही कहना है कि bjp वालों को वो कह रहे हैं कि आप हमारे साथ थे शराबबंदी में, अच्छा हुआ मैंने आपको छोड़ दिया है, आपका मैंने गठबंधन तोड़ दिया है, ये कहना है nitish kumar का। देखिए इस पर केंद्रीय मंत्री जो बिहार के बेगूसराय से सांसद हैं गिरिराज सिंह, जो बात बात पर लोगों को पाकिस्तान भेजते रहते हैं, हिंदुत्व के लिए जाने जाते हैं, हिंदुत्व के ठेकेदार जो गिरिराज सिंह हैं, उनका कहना है कि नीतीश कुमार को इस्तीफा दे देना चाहिए। Nitish Kumar should resign from his post as a CM of Bihar. इनका कहना है गिरिराज सिंह का, शराब में मरने वालों को मुआवजा भी नहीं देने के लिए बोले हैं नीतीश कुमार। ये जानने की बात है। तमाम बीजेपी के नेता कह रहे हैं कि मुआवजा देना चाहिए, करीब करीब से करीब दो लाख से चार लाख रुपए मुआवजा मिलना चाहिए। लेकिन नीतीश कुमार का कहना है कि अपने गलती किए हो, अपने गलत काम करते हो तो हम मुआवजा क्यों दें, एक चवन्नी भी आपको मुआवजा नहीं दिया जाएगा। ये नीतीश कुमार का बयान है। देखिए tejaswi yadav जी का भी इस पर बयान आया, उन्होंने कहा कि जो भी लोग यहाँ पर मरे हैं मेरे लिए, मेरे, मेरा उनके लिए संवेदनाएं हैं, लेकिन उन्होंने गलत काम किया है। लेकिन ये सब के बावजूद जो चीज़ें हैं कि बिहार में आखिर जहरीली शराब बन कैसे रही है, जहरीली शराब की खेप बिहार में कैसे पहुंच रहा है, ये जानने की बात होगी। ये समझना चाहिए लोगों को कि प्रशासन वहां का मुस्तैद क्यों नहीं है। मैं आपको बता दूं कि वहां पर ब्रांडेड शराब भी ब्लैक में कितनी बार पकड़ाता है और रोज हर एक थाने में कभी कहीं 300, कभी 3000, कभी 3 लाख का माल पकड़ाता रहता है ब्रांडेड शराब। सोचिए, ब्रांडेड शराब जो कंपनियां निर्यात करती है, बनाती हैं, वो कंपनियों का भी यहां पर ब्लैक में बिक रहा है। तो कहीं ना कहीं ये प्रशासन की ढिलाई है। कि नीतीश कुमार का जो बयान है सुजीत, कहीं ना कहीं उनकी लापरवाही को दर्शाता है कि बिहार में किस तरीके से शराबी माफिया जो है, शराब के जो माफिया हैं, वो लगातार अपने कदम को पसार रहे हैं, आम जनता तक मौत पहुंच रही है। खास करके जहरीली शराब जो खेतों में, खलिहानों में, जंगलों में तैयार किए जाते हैं, वो बहुत बड़ी बात है। आज मैं यहाँ पर खड़ा हूँ और लोगों को मैं कहना चाहता हूँ कि शराब नहीं पीना चाहिए, लेकिन जो खास करके प्रशासन है वो खुद पैसे लेकर उत्तर प्रदेश, झारखंड, वेस्ट बंगाल जहाँ शराब चालू है वहाँ से शराब आता है ब्लैक में, और बिहार में लगातार ये रोज है कि पकड़ाना है शराब, निश्चित है। तो ये कहीं ना कहीं प्रशासन की ढिलाई है कि सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही है, सरकार इस पर बिल्कुल भी कार्य नहीं कर रही है। और आज जब मौतें हुई एक साथ 30 से ज़्यादा मौतें जब छपरा जिला में हुई हैं, तो सरकार का ये गैर जिम्मेदाराना बयान, चलिए आप वो मुआवजा नहीं दीजिएगा, लेकिन आपने क्या स्टैंड लिया, आपने क्या कानून बनाए 2016 से आज 2022 तक, पिछले 7 सालों में, 6 सालों में कि शराब तस्करी रुकी हो बिहार में। इसके ऊपर मैं नीतीश कुमार जी से भी ये सवाल प्रश्न में पूछना चाहूँगा, खास करके उप मुख्यमंत्री जो अभी यूथ हैं और अपने आप को भावी सीएम के तौर पर देखते हैं बिहार के आने वाले समय में, क्या वो इस पर जवाब दे पाएंगे? और एक टाइम था जब नीतीश कुमार से अलग थे आरजेडी, tejaswi yadav जब अलग थे तो उनका ये कहना था कि शराब तो महंगा है बिहार में, होम डिलीवरी हो रहा है, तो क्या वो शराब वापस से चालू करेंगे? क्योंकि बिहार को 400 से ज़्यादा करोड़ का नुकसान हो रहा है शराबबंदी से। लेकिन nitish kumar का कहना है कि मेरी महिलाएं जो बहनें हैं उनके लिए मैंने ये शराब बंद किया है और ये बंद रहेगा, मेरा ये स्टैंड है। तो क्या इस पर nitish kumar और tejaswi yadav आमने सामने आएंगे, ये देखने वाली बात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद। Prachand News को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। धन्यवाद।